Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to calculate capacity of different shape of bin bunker silo. यानी कि इस वीडियो में हम अलग-अलग शेप के जो हमारे बंकर्स होते हैं, Hopper होते हैं जिसे बीन भी कहा जाता है, उसका कैपेसिटी कैलकुलेट करना सीखेंगे, है ना। तो देखिए, अलग-अलग शेप के बंकर्स का इस्तेमाल इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है और हमें ज़रूरत पड़ता है कि उसका कैपेसिटी कैलकुलेशन करने का ज़रूरत हमें काफ़ी बार पड़ता है। उसका वॉल्यूम कैलकुलेट करने का हमको पड़ता है, ज़रूरत पड़ता है काफ़ी बार। लेकिन क्या होता है, Formula हमको पता नहीं होने की वजह से, और इसका Formula जो होता है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, समझ में नहीं आता, कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा होता है। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा कि आप कैसे बंकर का किसी भी शेप के साइलो का कैपेसिटी टन में कैलकुलेट कर सकते हैं और वॉल्यूम भी निकाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड्स, कोई भी जो बंकर होता है उसमें दो पार्ट होते हैं उसके, है ना। सबसे पहला अपर पार्ट होता है और दूसरा होता है लोअर पार्ट। तो अपर पार्ट, जैसा कि अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में इमेज देख रहे हैं, यहाँ पे अपर पार्ट जो है वो रेक्टेंगुलर शेप में है और लोअर पार्ट जो है वो प्रिज्मॉइड शेप में है। तो हमको बेसिकली क्या करना है, किसी भी बंकर का वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, है ना। तो उसके लिए अपर पोर्शन के लिए अलग Formula लग रहा है, नीचे पोर्शन के लिए अलग Formula लग रहा है। जो भी वॉल्यूम आएगा उसको हम ऐड कर देंगे दोनों के वॉल्यूम को, और उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे मटेरियल के बल्क डेंसिटी से। मटेरियल का जो बल्क डेंसिटी होता है, अलग-अलग मटेरियल का अलग-अलग होता है, और बल्क डेंसिटी का यूनिट होता है टन पर मीटर क्यूब। तो हमें जितना भी वॉल्यूम का कैलकुलेशन करना है, सारे डायमेंशन हमें मीटर में रखना है, ताकि हमारा जो वॉल्यूम आएगा वो मीटर क्यूब में आए, है ना। तो जब वॉल्यूम निकल जाएगा तो उस वॉल्यूम को बल्क डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे मटेरियल के, तो हमारे बिन का जो कैपेसिटी है वो आ जाएगा कि उस बिन में या उस Hopper में, उस बंकर में कितना टन मटेरियल स्टोर किया जा सकता है। बिन का जो अपर बॉडी होता है उसका कैलकुलेशन करना काफ़ी आसान होता है। वो तो या तो स्क्वायर होगा, है ना, या फिर रेक्टेंगुलर होगा, या फिर सिलेंड्रिकल होगा। लेकिन जो लोअर पोर्शन है उसका वॉल्यूम कैलकुलेट करना जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि वो अलग-अलग शेप्स में आता है। तो सारे, सारे शेप्स का यहाँ पर वॉल्यूम कैलकुलेशन करने का Formula हम देख लेते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम रेक्टेंगुलर सेक्शन का वॉल्यूम कैलकुलेट करने का Formula देख लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, length into breadth into height, है ना। तो length into width into height भी बोल सकते हैं इसको। देख सकते हैं आप इमेज में कि काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, तो ये वॉल्यूम कैलकुलेट हो जाएगा इस फॉर्मूले से, ठीक है। अब जो मेन है आपका लोअर पोर्शन का देख लेते हैं। तो अब लोअर बॉडी में सबसे पहला टाइप है रेक्टेंगुलर बिन प्रिज्मॉइड, है ना। तो ये जो रेक्टेंगुलर बिन प्रिज्मॉइड शेप है इसका वॉल्यूम कैलकुलेशन का Formula है one by six H bracket में two L one B one plus L two B two plus L two B one plus two L two B two. अब यहाँ पर देखिए एच जो है वो हाइट है और L one B one L two B two आप देख सकते हैं कहाँ पर है। आपको सिर्फ ये डायमेंशंस निकाल लेने हैं और इस Formula में वैल्यू पुट कर देना है। जब आप सॉल्व करेंगे तो इस सेक्शन का वॉल्यूम आ जाएगा और अपर सेक्शन का वॉल्यूम आप कैलकुलेट कर लिए और ये वाले सेक्शन का वॉल्यूम कैलकुलेट कर लिए, टोटल वॉल्यूम को ऐड कर दीजिएगा, उसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा बल्क डेंसिटी से, तो आपका आंसर आ जाएगा कैपेसिटी ऑफ अ Hopper या फिर बिन इन टन। अब देखिए दूसरा टाइप जो है वो है square hopper frustum of prismoid. तो ये जो पोर्शन है ये फ्रस्ट्रम ऑफ प्रिज्मॉइड है। यहाँ पर इसका वॉल्यूम का Formula है one by three H bracket में है B one square plus B two square plus B one multiply by B two. तो इस टाइप का सेक्शन जो है आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर इसका बी वन ऊपर वाला जो सेक्शन है वो भी स्क्वायर शेप में है और नीचे वाला जो सेक्शन है वो भी स्क्वायर शेप में है। पहले वाले में क्या था, रेक्टेंगुलर प्रिज्मॉइड था वो, है ना, तो वो रेक्टेंगुलर शेप में था और ये है स्क्वायर प्रिज्मॉइड है। अब इसी में तीसरा टाइप जो है वो है फ्रस्टम ऑफ राइट पिरामिड, है ना, hopper frustum of right pyramid. अब इसका वॉल्यूम का Formula है one by two H B bracket में L one plus L two. H जो है वो हाइट है, बी जो है वो इसका विड्थ है। देखिए जो इसका साइड वाला विड्थ है बी, वो ऊपर में भी उतना ही है, नीचे में भी उतना ही है, है ना। तो ये वाला सेक्शन इसका कम नहीं हुआ है, खाली एक साइड का जो, अ, सेक्शन है उसका विड्थ जो है वो कम हुआ है, वो है एल वन और एल टू वाला। ऊपर का है एल वन जबकि नीचे हो गया एल टू, लेकिन जो साइड वाला है वो सेम है ऊपर और नीचे दोनों साइड, बी भी ऊपर में भी बी है नीचे में भी बी है, तो वो कम नहीं हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट जो है देखिए ये circular hopper frustum of cone, इसके वॉल्यूम कैलकुलेशन का Formula जो है वो है zero point two six two multiply by height bracket में D one square plus D two square plus D one multiply by D two. देखिए डी वन जो है वो ऊपर वाले पोर्शन का डायमीटर है, जबकि डी टू जो है वो नीचे वाले पोर्शन का डायमीटर है, है ना।
और एच जो है वो इसका हाइट है। तो इस सेक्शन का वॉल्यूम ऐसे कैलकुलेट होगा। और एक अपर पोर्शन का छूटा हुआ था सिलेंड्रिकल शेप का, वर्टिकल बीन और साइलो का जो सिलेंड्रिकल शेप है, इसका Formula है volume is equal to point seven eight five multiply by D square multiply by H. D जो है वो इसका डायमीटर है, एच जो है इसका हाइट है। तो फ्रेंड जिस भी शेप का आपका बिन है, उस आपका Hopper है, उसका वॉल्यूम का आप कैलकुलेशन इन सब फॉर्मूले से कर सकते हैं। लास्ट में आपका टोटल वॉल्यूम जो आएगा बिन का, अपर पोर्शन और नीचे पोर्शन का, है ना, दोनों को ऐड करने के बाद में जो आपका वॉल्यूम रहेगा उसको ऐड करने के बाद में आपको मटेरियल के बल्क डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देना है। बल्क डेंसिटी जो है वो अलग-अलग मटेरियल की अलग-अलग होती है। तो इस तरह से आप अपने बीन का कैपेसिटी का कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।